मेरा MX Player पर से विश्वास उठ गया था इस पर लास्ट की दो वेब सीरीज़ देखने के बाद, क्योंकि उसमें इतना ज़्यादा गंद था। एक तो मस्तराम वेब सीरीज़ देखी थी, इतनी वाहियात, इतनी बकवास वो सीरीज़ थी। तब से मुझे लगा कि यार MX Player भी उल्लू की तरह ही प्लेटफॉर्म बनता जा रहा है, यानी वही थर्ड क्लास वीडियोस या मूवीज सीरीज अपलोड करना वगैरह वगैरह इन चीज़ों के बारे में। लेकिन इस बार जो इसने कोशिश की है अपने प्लेटफॉर्म को सुधारने के लिए, इस बार जो इसने अपने प्लेटफॉर्म पे जो सीरीज़ रिलीज़ की है, तो मैं कहूँगा कि यार हाँ, अब थोड़ा सा हम इसके ऊपर यकीन कर सकते हैं, थोड़ा सा इसने सुधार करने की कोशिश की है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Pati Patni Aur Woh वेब सीरीज़ के बारे में, जिसे MX Player पर रिलीज़ किया गया, इसे डायरेक्ट किया है। देखो थोड़ा सा लंबा नाम है, मैंने लिखा है निशित नीरव नीलकंठ, शायद प्रोनाउंसिएशन यही है। इसमें कास्ट है Riya Sen, Vinny Arora, Anant Vidhaat, सक्षम शुक्ला और बाकी अन्य कलाकार। जब मैंने MX Player ओपन किया था तो मैंने ये सीरीज वहां पे देखी थी, Pati Patni Aur Woh ऐसे कुछ करके टाइटल वहां पे आ रहा था। तो मुझे लगा कि यार ये वही एक मूवी आई थी Pati Patni Aur Woh कुछ टाइम पहले, तो मुझे लगा ये वही एक मूवी के ऊपर आधारित इन्होंने एक सीरीज बना दी होगी। बट नहीं, जब मैंने ये सीरीज देखी, स्टार्टिंग का पहला ही एपिसोड देखा तो वो ये बहुत ज़्यादा इसके अंदर डिफरेंट कॉन्सेप्ट था। एक व्यक्ति है Mohan, उसकी पत्नी सुरभि की मौत हो जाती है तीस बत्तीस साल में ही। तो उसकी पत्नी सुरभि की जो आत्मा को शांति नहीं मिलती, क्योंकि ये सोचकर कि भाई यार मेरे पति का क्या होगा, वो कैसे रहेगा, कैसे अपनी लाइफ बिताएगा, मतलब इस टेंशन में वो उसकी लाइफ में भूत बन के वापस आ रही है। अब मैं उन पतियों को यही कहना चाहूँगा कि देखो यार, तुम्हारी पत्नी कभी भी गुजर जाए तो उनको पहले ये यकीन दिला दो कि तुम इंडिपेंडेंट हो, ताकि वो तुम्हारी लाइफ में भूत बन के वापस ना आए। तो सुरभि भूत बन के Mohan के लाइफ में वापस आती है और उसको कहती है कि जब तक तू दूसरी शादी नहीं कर लेता तब तक मैं नहीं जाने वाली, मैं चाहती हूँ कि तुझे मैं दुखी मतलब सुखी करके जाऊं। और Mohan मान भी जाता है कि हाँ ठीक है, अगर वो इतना फोर्स कर रही है, उसका भूत इतना फोर्स कर रहा है तो ठीक है यार, क्यों ना दूसरी शादी कर ले। और वो सुरभि के तेरहवीं ही के दिन दूसरी शादी कर लेता है बिना लड़की को देखे। फिर जब सुहागरात पर Mohan अपनी जो नई वाइफ है रिमझिम, तो रिमझिम की जब वो शक्ल देखता है तब उसके मुंह से यही निकलता है,
ऐसे खूबसूरत, ऐसे अ, अ, माल।
माल।
ये देखकर भूतिया वाइफ सुरभि जो है अब वो इतनी ज़्यादा जल जाती है कि उसका पति जो है वो अब रिमझिम की तरफ और ज़्यादा अट्रैक्ट हो गया है। तो वो अब ये चाहती है कि अभी के अभी रिमझिम को वो घर से निकाल दें। मतलब क्या मजाक लगा रखा है क्या यार, अभी मतलब उसकी शादी होके आई है वो और अभी के अभी उसे घर से निकाल दें। तो वो Mohan को कहती है तेरे पास दो हफ्ते हैं और दो हफ्ते के अंदर इसको अपने घर से निकाल दें। अब बेचारा Mohan उतनी इतनी सुंदर सुशील लड़की उसे मिलती है, लेकिन अब वो उसको मतलब उसके साथ रह नहीं सकता, क्योंकि अगर उसके साथ रहेगा जो उसकी भूतिया वाइफ है वो उसे छोड़ेगी नहीं। टीटू, इससे एक ही बात का पता चलता है कि इंसान को अपनी खुशी पर काबू रखना चाहिए, पता नहीं कब किसकी कहाँ पर नजर लग जाए। ये वाला कॉन्सेप्ट मैंने सच में नहीं सोचा था इस सीरीज के अंदर, बट ये वाला जो कॉन्सेप्ट मुझे देखने को मिला, इन्हें मैंने इसे सच में बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। कुछ ऐसे इसमें डायलॉग थे, कुछ ऐसे सीन थे जिसे देख कर यार रियली में बहुत ज़्यादा हंसी आई थी। एक ऐसी सिचुएशन बन के सामने आती है कि भी आपको अगर बहुत ज़्यादा भूख लगी और आपके सामने गुलाब जामुन रखे हैं और आप वो गुलाब जामुन खा नहीं सकते, कुछ गलत एग्जाम्पल तो नहीं दे दिया ना मैंने? इतनी सुशील, इतनी अबे नहीं यार, इतनी खूबसूरत और इतनी बेइंतहा मोहब्बत करने वाली लड़की के जो वो मोहब्बत स्वीकार नहीं कर सकता Mohan, क्योंकि अगर वो उसे स्वीकार कर लेगा उसकी वाइफ जो एक्स वाइफ, उसकी भूतिया वाइफ उसे छोड़ेगी नहीं, उसके डर के कारण वो उसे अस्वीकार कर रहा है।
माल।
और एक ऐसा वक्त आता भी है कि रिमझिम जो है वो घर छोड़ के भी चली जाती है, क्योंकि Mohan का उसके प्रति रूखा व्यवहार रहता है अपनी भूतिया वाइफ के कारण। तो अब Mohan जो है वो उदास रहने लगा है, उसकी भूतिया वाइफ को लगा है कि यार मैंने कुछ ज़्यादा ही स्ट्रिक्ट कर दिया इस बेचारे को, मैंने इसके ज़्यादा प्रेशर कर दिया, ये उसके उसके साथ ज़्यादा खुश था। तो ये सब देखकर उसकी भूतिया वाइफ कहती है कि यार ठीक है, ले आ यार उसको वापस, क्यों उदास हो रहा है। और ये सब का सब जो इसमें दिखाया गया है, ये एक ड्रामा बहुत अच्छे से प्रेजेंट करने की बहुत अच्छी कोशिश की गई है, मतलब एंटरटेनमेंट के पर्पस पे बनाई गई सीरीज है, जिसमें मैं फिर से कहूँगा कि यार MX प्लेयर ने फिर से अच्छा काम किया है और इसके ऊपर फिर से ट्रस्ट करने का यकीन कर रहा है। लेकिन ये मस्तराम का सेकंड सीजन आया ना, कसम से यार मैं इसको नहीं छोड़ूंगा यार। आप इस सीरीज को बेशक बहुत अच्छे से एंजॉय करने वाले हो, हंसोगे भी इसके अंदर, मतलब पूरी सीरीज के अंदर आ, कुछ इमोशन करने वाले इमोशनल सीन भी हैं, हंसाने वाले भी सीन हैं, कुछ अच्छी चीज़ें भी हैं इसके अंदर देखने को मिलेंगी। और हाँ, दूसरी बात कि एम एक्स आजकल जो ये थर्ड क्लास जो वीडियोस या बकवास बकवास सीन डालने की जो प्रथा चल रही है इन ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर, तो इसके अंदर आपको लगे इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है, ये बिल्कुल क्लीन है। लास्ट का एक छोटा मोटा एक सीन आप इग्नोर कर सकते हो, बाकी एकदम बिल्कुल साफ सुथरी कह सकते हो इस सीरीज को। काफ़ी हद तक इसको रियलिस्टिक रखने की कोशिश की गई है। हाँ, इसमें जो लैंग्वेज यूज़ की गई है वो सबसे ज़्यादा अच्छी है, और इसमें जो करेक्टर जो है वो Mohan की, उसकी जो एक्टिंग है, जो उसने जो सिचुएशन को जो हैंडल किया है वो सबसे ज़्यादा मुझे पसंद आया। कुछ एक कमज़ोर चीज़ें भी हैं, जैसे कि भी जो नई वाइफ, जो Mohan की जो नई वाइफ है रीम झिम, जिसको प्ले किया है Riya Sen, वो कहीं ना कहीं आपको ऐसे ही लगेगा कि इसमें फेकनेस है, आप उसके साथ कनेक्ट नहीं हो पाते। बाकी सभी किरदारों के साथ अच्छे से कनेक्ट हो पाते हो, बट ये छोटी मोटी कमियों को आप इग्नोर भी कर सकते हो और इस सीरीज़ को आप बहुत अच्छे से एंजॉय कर सकते हो। खैर मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा seven out of ten star. बाकी अगर किसी ने इस सीरीज़ नहीं देखी है तो मैं उसको यही कहूँगा भैया MX प्लेयर ओपन करो, इसको जाकर देखो। और अगर किसी ने इसे देख लिया है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आपको ये सीरीज़ कैसे लगी। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।